तुम यहां ऐसे ही दिन में सपने देखते रहो और वहां मेरी शादी हो जाएगी क्योंकि घर चलाने के लिए पैसा चाहिए और पैसा कमाने के लिए काम क्या आप मुझे बता सकते हैं कि तुम क्या काम करते हो मैं बताओं तुम कुछ नहीं करते हैं मेरे बाबा ने हेड्मास्टर से कहकर तुम्हारे लिए मेरे स्कूल में पियन की नौकरी लगवाई और तुम एक दिन भी नहीं आए स्कूल में घंटी बजाने में तुम्हें शर्म आती है हां ऐसे बिरोजगार बैठने में तुम्हें शर्म नहीं आती इससे अच्छा तो स्कूल में घंटी बजा लो कम से कम पगार तो आती रहेगी लेकिन नहीं इन्हें तो पिजनस करना है अरे भैस मुडाने का भी बिस्मेस करोगे न तो 150 रुपे एक भैस का मिलेगा और उसका ट्रिमर उसका ट्रिमर मशीन लाने के लिए 2000 रुपे का इंवेस्टमेंट वो कहां से आएगा? तुमारे पास तो वो भी नहीं है बस अब बहुत हुआ चपड़ासी की नौकरी करो, चने बेचो, चाय बेचो या फिर सच में भैस मुडाने का काम करो दो महीने सिर्फ दो महीने हैं तुमारे पास कृष्णा इससे ज़्यादा मैं अपने बापा को नहीं रोक पाऊंगी उसके बाद वो जो कहेंगे जैसा कहेंगे मुझे करना पड़ेगा